नमस्कार किसान बायू, हमारे यूटूब चैनल डीकी किसान फार्मिंग में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। किसान बायू आप हमारे चनल पो पहली वार हैं, तो चेनल को सब्सक्राइब करने, किसान भाई यह हम आज बात करने वाले हैं हमारी जो मटर की फसल है आलू की फसल है उसमें बहुत से प्रकार के इंसेक्ट आते हैं और वो हमारी फसलों को काफी नुक्सान पहुचाते हैं कितक जो है हमारी वालू और मटर की फसलों को काफी नुक्सान पहुचाते हैं जिससे हम किसान भाई काफी परिसान होते हैं और उस समय में हम कोई सी दबा इस पर करें यह कुछ समझ नहीं आता है तो किसान भाई हमें इसके लिए आपके लिए लेकर आहें बहुत इच्छी दबा जिसका नाम है क्रक्स जो की निशीनु जापान की आती है इसकी जो कंपणी है निशीनु इंडिया प्राइबिट लेले जापान का है और इसमें जो टेक्निकल आता है वह हम आपको बता दें थामत हक्जम 25% WG फॉर्म में जिसका फॉल फॉर्म होता है WG का विटेवल ग्रेनवल फॉर्म में आता है किसान भाईयों हलका दानेदार फॉर्म में आता है इसका उप्योग आप अपने क्रॉप में कर सकते हैं बहुत ही बड़ी है आपको रिजट देखने को मिलेंगे क्यूंकि पत्तों में जो छेद होते हैं काले-काले छेद हो जाते हैं पत्तों की पीशे हारे मच्छर वाइड फलाई का अटेक हो जाता हैं बहुत सारी समस्याद आती हैं इससे आप बहुत ही अच्छी तरह से निजात पा सकते हैं काफी किसान भाई अलग अलग प्रकार की दवाईयां इस परे करते हैं उससे वेटर सुरुआ दिये वस्ता में जब आपके खेतों में ये अटेक हो तो उस समय में अटेक की समझ से आपको दिख रही हो उस स किसान भाईयों इसके जो 100 ग्राम की पैकिंग है और इसके जो पैकिंग का प्राइस है वो है किसान भाईयों 250 रुपए मार्केट में आपको ये आराम से 200 रुपए में मिल जाएगा अब बात कर लेते हैं किसान भाईयों इसके डोज की तो इसका जो डोज है किसान भाईयो जरूर करें पांच हैमल प्रती पंग के साब से सिलूप क्याम भी उस्विट को और तब तो आमारे दोरा दी गई जाने का रही है आपको कैसी लेगी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लाइक करें और मिलते हैं नेक्स वीडियो में जब तक के लिए धन्यवाद है